अपनी जापान यात्रा के तीसरे दिन आज उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कई गणमान्य व्यक्तियों से मुलाकात की और दिन का कार्यक्रम समाप्त होते ही भारत ने चंद्रमा पर कदम रखा और जापान में भारतीयों के साथ इस पल का जश्न मनाया। पूरे जापान में आज वंदे मातरम और भारत माता की जय के नारे गूंज उठे। इस खुशी और ऐतिहासिक क्षण से पूरा माहौल अभिभूत हो गया। जापान यात्रा के तीसरे दिन उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की आज पहली मुलाकात इस जापान रेलवे कंपनी जेआरएस के चेयरमैन और सीईओ यूजी फुकासावा से हुई। इस अवसर पर कंपनी के अन्य अधिकारी इकुजू असामी और ताकेशी सुयोशी भी उपस्थित थे। इस मौके पर उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि हम जेआरएस के मुख्यालय के दौरे को लेकर उत्साहित हैं। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत में बुलेट ट्रेन की आधारशिला रखी और भारत जापान दोस्ती का एक नया अध्याय लिखा गया। काम बहुत तेज गति से चल रहा है और समय सीमा का पालन किया जा रहा है। 2020 के बाद जो कठिनाइयां पैदा हुई उन्हें अब दूर कर लिया गया है और तेजी से काम किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत में बड़े पैमाने पर सड़क और रेलवे का काम हो रहा है और 500 रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जा रहा है। भारत में वंदे भारत रेलवे नेटवर्क भी स्थापित हो चुका है और इससे काफी अच्छा रिस्पांस भी मिल रहा है। यात्रा की गति विकास और अर्थव्यवस्था को गति देती है। बुलेट ट्रेन से महाराष्ट्र और गुजरात की अर्थव्यवस्था को बड़ा बढ़ावा मिलेगा। हम चाहते हैं कि भारत सिर्फ एक बुलेट ट्रेन तक ही सीमित न रहे, बल्कि और अधिक बुलेट ट्रेन शुरू करे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।